सिविल सर्विस एंड लाइफ, नागरिक सेवा और जीवन। जीवन के दो पहलू हैं, एक घरेलू जीवन और एक कार्यालयीन जीवन, office life and home life. समाजशास्त्र और लोक प्रशासन दो विषय दोनों कवर करते हैं। घर की ज़िंदगी को कवर करता है समाजशास्त्र, मनोविज्ञान, और बाहर की ज़िंदगी, ऑफिस की ज़िंदगी को कवर करता है लोक प्रशासन। लोक प्रशासन फॉर्मल है जिसमें थोड़ी इनफॉर्मेलिटी मिक्स की जाती है, और घरेलू जीवन इनफॉर्मल है जिसमें थोड़ी फॉर्मेलिटी मिक्स की जाती है। दोनों ही जीवन, सरकारी जीवन और घरेलू जीवन, दोनों ही फॉर्मेलिटी और इनफॉर्मेलिटी, औपचारिकता और अनौपचारिकता का मिश्रण है। अंतर यह है कि घरेलू ज़िंदगी में अनौपचारिकता ज़्यादा है, मौज मस्ती है, अनौपचारिक संबंध है, पारिवारिक संबंध है, थोड़ी सी फॉर्मेलिटी है जैसे कि जनरेशन्स के बीच में होती है, पिता पुत्र के बीच में होती है, ऐसे ही कुछ और रिश्तों में एक फॉर्मेलिटी होती है। समाजशास्त्र में हम रेस्ट्रिक्टिव रिलेशंस और जोकिंग रिलेशन कहते हैं, वो भी रिश्ते होते हैं। परिहास के संबंध और परिहार के संबंध। परिहास यानी कि हाँ हंसी मजाक, देवर भाभी, जीजा साली या जीजा साला भी हंसी मजाक का है। लोग साले से कम साली से ज़्यादा मजाक करते हैं। और इसी प्रकार के कुछ रिश्ते हैं समधी समधी के, समधी समधिन के वगैरह। रेस्ट्रिक्टिव रिलेशंस माने जाते हैं परिहार के संबंध, यानी जिसमें रोक है, बोलना तक और एक दूसरे का मुंह देखना तक अलाउड नहीं होता था। जेठ बहू का, छोटे भाई की पत्नी को हमारे यहाँ बहू कहते हैं, तो जेठ बहू का रिश्ता परिहार, ससुर बहू का रिश्ता परिहार संबंध है, रेस्ट्रिक्टिव रिलेशन है। ये फॉर्मल रिलेशंस हैं। बल्कि मुझे कई बार ऐसा लगता है एम्पावर्ड विमेन और बड़ी बिंदी वाली आंटी तो नाराज़ हो सकती है इन बातों पे, लेकिन पहले जो पर्दा प्रथा थी वो कई मामलों में सही थी। बहुओं से अनावश्यक वार्तालाप नहीं होता था। आजकल तो ओपनली पापा पापा होता है तो लड़ाइयाँ भी हो जाती हैं, बहसें भी हो जाती हैं और कई बार मनमुटाव की नौबत भी आ जाती है। हालांकि हमारे मोहल्ले में कुछ बहुएं थीं जो घूंघट करके भी खूब लड़ती थी ससुर से, घूंघट किए हुए हैं ससुर से लड़ने में लगी हैं खूब। लेकिन हमारे यहाँ जो है बोलना भी रेस्ट्रिक्टेड था। ससुर के सामने, जेठ के सामने बहू न तो चेहरा दिखाती थी न बोलती थी। अब आप तो आजकल के ज़माने के हिसाब से तो आप कल्पना भी नहीं कर सकते, ये ज़माना मैंने देखा। फंडामेंटल राइट्स का भयंकर उल्लंघन भाई, हाँ, कि बोल बोल नहीं सकता, राइट टू एक्सप्रेशन एनीवे anyway, आज के ज़माने की बात करते हैं तो कुल मिला के ये है कि फिर भी एक फॉर्मेलिटी होती है रिश्तों में। बाप बेटी में एकदम इनफॉर्मेलिटी हो सकती है, लेकिन ससुर बहू में थोड़ी सी फॉर्मेलिटी होती है। पिता पुत्र में, माता पुत्र में एकदम इनफॉर्मेलिटी हो सकती है, लेकिन दामाद और सास और दामाद और ससुर में थोड़ी सी फॉर्मेलिटी होती है। लेकिन इनफॉर्मेलिटी कुछ रिश्तों में बहुत ज़्यादा बढ़ जाती है, जैसे कि साली जीजा में, देवर भाभी में, और अश्लीलता की सीमा तक पहुँच जाती है कभी कभी मर्यादा भी लांग जाती है, ये अनुचित है। ऐसे ही ऑफ़िस में फॉर्मल रिलेशंस रहने चाहिए। नो डाउट चेस्टर बर्नार्ड कहते हैं कि there should be a level of informality in the formal relations of any organization and if there is no formality and there is no informality then some level of formality should be uh, mixed with some level of informality. Formality के एक लेवल तक को एक लेवल तक की इनफॉर्मेलिटी से मिक्स करना चाहिए। कुछ ऐसी बात चेस्टर बर्नार्ड ने भी कही। एमपी फॉलेट भी मानती हैं आदेश नहीं देना चाहिए। उनका कहना है कि आदेश परिस्थिति का होता है। Do this कहने की बजाय कहना चाहिए सबॉर्डिनेट से, ऑफ़िस की बात हो रही है, सबॉर्डिनेट से कहना चाहिए let us do this, आओ हम लोग ये काम करें। अगर हम घर में भी ये सिद्धांत अपनाएँ तो कितना अच्छा हो। बच्चों को आदेश देने की बजाय अगर पेरेंट्स कहें let us do this thing, आओ चलो मिलके ये काम करें। समझदार पेरेंट्स आजकल ऐसे ही करते हैं, बच्चे भी आजकल मानते नहीं हैं, मनवाना पड़ता है। तो डंडे के बल पर या डांट फटकार के बल पर मनवाना तो उचित नहीं है। तो let us do, M P Follett का formula, let us do this thing, आओ हम मिलके काम करें। या ये नहीं कि चलो जाओ ये करो जाके, क्यों ऐसा नहीं लगता कि इस कंडीशन में तुम्हें ये करना चाहिए? Is it not true? क्या आपको नहीं लगता कि इस परिस्थिति में आपको ये काम कर लेना चाहिए, निपटा लेना चाहिए? मेरे ख्याल से ये अगर आप कर लेते तो बेटर रहता। इस तरह के सेंटेंस ज़्यादा अच्छा असर डालते हैं परिवार में भी और ऑफिस में भी। अब यहाँ दोनों जीवन, सिविल सर्विस एंड लाइफ, दोनों ही जीवन एक समान हो जा रहे हैं। सिविल सर्विस में इनफॉर्मेलिटी का लेवल बढ़ता जा रहा है और घर में इनफॉर्मेलिटी का लेवल भरपूर है, लेकिन वहाँ फॉर्मेलिटी का लेवल बहुत थोड़ा, बहुत थोड़ा है। तो फॉर्मेलिटी बढ़ नहीं रही है घरों में, घरों में फॉर्मेलिटी नहीं बढ़ रही है। जो घरों की, ध्यान दीजिएगा, जो घरों की फॉर्मेलिटी थी रिश्तों की, उसमें भी ऑर्गेनाइजेशन की तरह की इनफॉर्मेलिटी इंट्रोड्यूस हो रही है, इंजेक्ट हो रही है।
यानी वो चीज़ें शामिल हो रही जो ऑर्गेनाइजेशन में होती थी। यानी घर के अंदर अब दो चीज़ें हो गई, एक इनफॉर्मल ऑर्गेनाइजेशन हो गया, वो रिश्ते जो बिल्कुल इनफॉर्मल हैं, और एक वो रिश्ते जो फॉर्मल हैं। जो फॉर्मल है वो सरकारी नौकरी की तरह हो गए, ऑर्गेनाइजेशन की तरह हो गए, या प्राइवेट ऑर्गेनाइजेशन की तरह मान लीजिए, जैसे भी हो ऑर्गेनाइजेशन की तरह हो गए। और जब ऑर्गेनाइजेशन की तरह हो गए तो उनमें एम पी फॉलेट का फार्मूला, चेस्टर बर्नार्ड का फार्मूला और रेंसिस लिकर्ट का फार्मूला, इन सब के फार्मूले लगने लगे। यानी कि कम्युनिकेशन is the authority, संचार ही सत्ता है। और संचार कैसा? इनफॉर्मल संचार। संचार कैसा? Let us do वाला संचार। संचार कैसा? कम्युनिकेशन कैसा? Suggestive communication, not prescriptive communication. Prescribe नहीं करना है, जाओ ये करो। डिस्क्राइब करना है कि ये करना चाहिए। Let us वाला कम्युनिकेशन, we should वाला communication, go and do this वाला कम्युनिकेशन नहीं, थंब रूल नहीं, टैक्टफुलनेस। याद रखिए, आज परिवार के संचार या या ऑफिस के संचार की सफलता सिर्फ इसमें है कि थंब रूल नहीं। थंब रूल का मतलब है अंगूठे से घंटी का बटन दबाया, घंटी बज गई, चपरासी आया, जाओ ये करो, हो गया काम। आज ज़माना थंब रूल का नहीं है। आज ऑफिसर को उठ के ऑफिस में जाना पड़ता है, अपने सबॉर्डिनेट्स के बीच में खड़े होकर बातें करनी पड़ती हैं, बातें करके उन्हें मनाना पड़ता है कि वो ये काम करें, क्योंकि सर्विस कंडीशंस इतनी मजबूत हैं कि जल्दी किसी को निकालते तो हैं नहीं। हर साल निकाले जाते हैं बहुत लोग, उनकी चर्चा नहीं होती, लेकिन प्राइवेट में भी निकाले जाते हैं और गवर्नमेंट में भी निकाले जाते हैं। फिर भी बहुत सारे उपाय हैं। तो आज हम किसी को धमका नहीं सकते, आज हम किसी को एकदम से धमका के ये बात नहीं कह सकते। मैंने एक रामसेवक का किस्सा बहुत पहले भी सुनाया है, अगर फ्री चैनल पे आप लोगों ने वो सुना है, चूँकि मैंने बहुत पहले सुनाया था तो यहाँ दोहरा देता हूँ बिना किसी अपराध बोध के कि मैंने फ्री चैनल का यहाँ पेड चैनल पे क्यों सुना दिया, कुछ घट गया, कुछ कमी रह गई, ऐसा नहीं है। ज़रूरी है चूँकि वो मॉडल, मैं दूसरा नाम ले सकता था, अपनी बजाय मैं कह सकता था कि मेरे एक मित्र थे हरनाथ सिंह, एसडीएम थे, उनके ऑफिस में एक ऐसा किस्सा घटा, मैं बात बना सकता था, लेकिन मैं क्लियरली वही कहता हूँ जो जेन्युइन और ओरिजिनल बात है। मैं ट्रेजरी ऑफिसर था, रामसेवक एक चपरासी था, घंटी नहीं सुनता था, और मैं उस समय एडिशनल ट्रेजरी अफसर था, यानी कि जो सीनियर ट्रेजरी अफसर थे अग्रवाल साहब, उन्होंने वो मक्कार चपरासी मुझे दे दिया था। जनरली ऐसे ही होता है, जब आप जाते हैं नए नए तो आपको जितना भी रद्दी स्टाफ है वो दे दिया जाता है, बढ़िया स्टाफ लोग अपने पास रख लेते हैं सीनियर्स। तो मुझे एक क्लर्क ने कहा कि सर ये रामसेवक आपको दे दिया है, ये तो घंटी नहीं सुनता है, आप घंटी बजाते रहेंगे सुनेगा नहीं। एक छिद्दन था चपरासी, तो ये कहा कि सर छिद्दन से हम कह देते हैं आपकी घंटी वो सुन लिया करेगा, बहुत भला लड़का है। और खैर छिद्दन सुनता रहा। एक दिन छिद्दन था नहीं और राम सेवक बैठे हुए थे बाहर, महोदय ज़मीन में पसर के टांगे फैलाए हुए बैठे हुए थे। घंटी सर के ऊपर बज रही थी, रामसेवक ने नहीं सुनी, वो अपना खैनी मलने में लगे हुए, जैसा कि चपरासियों का काम होता है ज़्यादातर खैनी मलना। मैं बाहर निकला, मैं आग बगूला हो सकता था, नाराज़ हो सकता था, डांट सकता था, सस्पेंड कर सकता था। मैंने कहा, रामसेवक। रामसेवक एकदम से ऊपर देखा, हाँ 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 साहब हाँ साहब। हमने कहा, अंदर आओ हमारे साथ। अंदर लाया मैं उसे। मैं चेयर पे बैठा, वो सामने खड़ा हुआ था। मैं ऊँची सी डाइस पे, ट्रेजरी अफसर बिल्कुल जज की तरह बैठा करते थे पहले। डाइस होती, डाइस माने चबूतरा जिसके ऊपर वो फिल्मी जज वाला हिसाब किताब। तो मैं ऊपर यूँ बैठा हुआ, रामसेवक नीचे खड़े हुए। मैंने कहा, यहाँ साइड में खड़े होगा कि मेरे चपरासी को साइड में बिठाते तो नहीं है कम से कम, चाहे जितना समाजवाद हो, लेकिन ऐसा नहीं करते हैं कि उसको कुर्सी बिठाएँ सामने। जब तक वो यूनियन लेके ना आया हो, चपरासियों की यूनियन आएगी तो वो तो सामने कुर्सी पे ही बैठेंगे। तो मैंने कहा, यहाँ खड़े हो आके मेरे साइड में। आया, डर रहा था कि ऊपर तो चपरासी को बुलाया ही नहीं जाता कभी। मैंने कहा, रामसेवक, कोई विशेष बात है तुम्हारी ज़िंदगी में? क्या बात है, क्या सोचते रहते हो? तुम्हारे साथ कोई खास घटना हुई है, हादसा हुआ, कोई बात हुई है, तुम घंटी नहीं सुनते हो? क्योंकि तुम अगर घंटी नहीं सुनोगे तो हमें चाय भी मंगानी है तो हम तो बिना चाय के मर जाएँगे, हमें तो हर घंटे चाय चाहिए, और तुम मेरे साथ अटैच हो तो बताओ मेरा काम कैसे चलेगा? मुझे तुम या तो चाय की दुकान बता दो, मैं जाके पी आया करूँ वहाँ जाके। तो बड़ा शर्मिंदा हुआ। फिर थोड़ी देर में आँखों से आँसू बहने लगे, कहने लगा, सर किसी अफसर ने नहीं पूछा, बहुत डांट खाई है हमने, हमने भी तय कर लिया करेंगे नहीं काम, चाहे सस्पेंड कर दो चाहे मार डालो। मैंने कहा, ऐसा क्यों हुआ आखिरकार? तब उसने बताया कि उसकी बेटी को जला के मार दिया था और वो दहेज में ससुराल वालों ने तब से उसका दिमाग एकदम से शून्य हो गया है। तो कहने लगा कि सर हमारे साथ ऐसा हादसा हुआ कि मैं, मेरे दिमाग में वही मेरी बेटी की तस्वीर आ जाती है। और खूब रोया वो उस दिन, उसने अपनी व्यथा कथा शेयर की। लेकिन हाँ, मैं जानता हूँ बीच की कहानी मैं तुम्हें नहीं सुना रहा, लेकिन जिस समय मुरादाबाद से मेरा ट्रांसफ़र हुआ अप्रैल के महीने में, जब मैं असिस्टेंट कमिश्नर हो गया सेल्स टैक्स में, तो मैं लखनऊ ट्रेनिंग में चला गया, परिवार को मुरादाबाद ही छोड़ गया था, सारे चपरासी चले गए थे। जब आप ट्रांसफ़र हो जाते हैं तो कोई चपरासी आपके घर नहीं आता। एकमात्र रामसेवक ही था जिसने मेरी पत्नी बच्चों का लगातार ख्याल रखा जब तक मैं उन्हें ले नहीं गया। ट्रांस सामान की लोडिंग कराने तक, सामान की पैकिंग कराने में, हर चीज़ में रामसेवक ने ही साथ दिया है। मैं उस व्यक्ति को याद करता हूँ। तो बात यह है कि इनफॉर्मेलिटी थोड़ी सी हमें रखनी होती है, मानवीय स्पर्श, ह्यूमन टच बहुत ज़रूरी है। जिन लोगों ने ये कहानी पहले सुनी थी तो वो समय की बर्बादी ना समझें, क्योंकि बहुत लोग नए हैं, इतने लोग नए हैं इस पेड सब्सक्रिप्शन ग्रुप में कि उन्होंने पहले वाले वीडियोस नहीं देखे।
क्योंकि इतने ज़्यादा वीडियोज़ हैं कि कोई कहाँ तक देखेगा तो कुछ बातें रिपीट कभी कभी होती हैं। और ये कोई अपराध नहीं है। मुझे तो याद है कि ये रिपीटेड है, लेकिन वो बहुत ज़रूरी है आप लोगों के लिए। तो इनफॉर्मल, परिवार में फॉर्मल कहाँ ज़रूरी है? परिवार में फॉर्मल ये ज़रूरी है, कुछ रिश्ते अनुशासन के होते हैं। माता पिता की बात बेटे बेटियाँ सुनेंगे नहीं, अगर थोड़ा सा भी अनुशासन नहीं होगा तो थोड़ी फॉर्मेलिटी मेंटेन करनी पड़ती है। तो आज मैंने इसीलिए सिविल सर्विस एंड लाइफ विषय लिया कि सिविल सर्विस के साथ में लाइफ को जोड़ के देखना चाहिए। सिविल सर्विस भी एक तरह का लाइफ मैनेजमेंट है और लाइफ एक तरह का फॉर्मल ऑर्गेनाइजेशनल मैनेजमेंट है। ज़िंदगी में हमें कई जगह फॉर्मल होना पड़ता है। अब एक कहानी और जो मैंने पहले नहीं सुनाई है। यहाँ पर एक बैंक था जिसमें कि मैं, मेरा अकाउंट था तो सरकारी अकाउंट भी उसी में था और मेरे घर के पास में वो बैंक हुआ करता था, पंजाब नेशनल बैंक था शास्त्री नगर में। तो सरकारी अकाउंट हमारा वहाँ पे था। यानी रोज़ाना फ्लाइंग स्क्वाड में, मोबाइल स्क्वाड जिसे कहते हैं हम लोग, उसमें जितने पैसे जमा होते थे वो उस बैंक में जाके जमा करने होते थे सरकारी खाते में। और मेरा वेतन का अकाउंट भी हुआ करता था, वेतन भी उसी में जमा होता था, तो महीने में एक बार निकालना होता था। मेरे एक साथी ने एक बार कहा कि सर जो है जमा काउंटर बड़ा खूबसूरत है, निकासी काउंटर तो बेकार है। मैंने कहा क्यों? बोले ध्यान से देखिए। मैंने ध्यान से देखा तो जमा करने वाले काउंटर पर एक बहुत खूबसूरत युवती बैठी हुई थी। वो बोले मैं तो कई बार यूँ ही बीस बीस पचास पचास रुपए जमा करने चला आता हूँ क्योंकि उसके देखने को मिल जाती है और बहुत ही सुंदर है। मैंने देखा वो वाकई सुंदर थी और वाकई ये कहने में कोई बुराई नहीं है कि वो बहुत ही सुंदर थी। यानी उसको देखने के लिए लोग कुछ पैसे जमा करने जा सकते थे, बार बार जा सकते थे। फिर वो निकासी के काउंटर पर एक बार देखने लगी तो हम लोग हंस रहे थे कि अब तो बैंक खाली हो जाएगा, लोग रोज़ पैसे निकालेंगे। खैर ये तो मजाक की बातें थी, लेकिन एक बार एक परिचित समारोह में वो युवती जो है वो मिली और वो मेरे एक पड़ोसी की आ, शायद सिस्टर थी या सिस्टर इन लॉ थी मेरे ख्याल से। वो वहाँ मिली और बड़े अच्छे से बात कर रही थी। उसने कहा सर मैंने आपको कई बार देखा है, आपका तो अकाउंट है, मतलब सर्विस अकाउंट है वहाँ पर, डिपार्टमेंट का अकाउंट है, मैंने तो आपको बहुत बार देखा, मुझे नहीं पता था कि आप यहीं रहते हो।
तो मैंने उससे पत्नी की उपस्थिति में, मैं जनरल अकेले बात नहीं करता कभी भी इस तरह से, इनफॉर्मल होने की कोशिश नहीं करता। पत्नी की उपस्थिति में मैंने उससे कहा, मैंने कहा कि आपको कभी कभी अनईजी नहीं लगता कि कुछ लोग जो है सिर्फ आपकी वजह से काउंटर पे आ? बोली मैं जानती हूँ, बहुत से लोग मुझे ही देखने आते हैं। अब ये मेरा कोई दोष नहीं है, ईश्वर ने जैसा बनाया है। तो मैंने कहा फिर आप कैसे अपने को अलग रख पाती हैं इन बातों से, क्योंकि मैंने देखा है आपका व्यवहार बहुत ही संयत है और बहुत ही शालीन है। तो उसने कहा कि फॉर्मेलिटी not informality, मैंने अपनी ज़िंदगी का उसूल बनाया। मैं ग्राहक से एकदम फॉर्मल रहती हूँ, जो बैंक का ग्राहक है, बैंक का ग्राहक, उससे एकदम फॉर्मल रहती हूँ। मैं एक, लोग मुझसे इधर उधर की बात करने के प्रयास करते हैं, लेकिन मैं बिल्कुल फॉर्मल रहती हूँ। मैं कभी भी एक भी बात इधर उधर, इवन मैं मुस्कुरा कर भी जवाब नहीं देती कभी। जो नॉर्मली अगर पुरुष हो <coughs> तो वो मुस्कुरा के जवाब दे देगा अगर काउंटर बैठा हो, लेकिन मैं मुस्कुरा कर भी जवाब नहीं देती, क्योंकि स्त्री की मुस्कुराहट, ये बात हो गई सन उन्नीस सौ इक्यानवे की, नाइन्टी वन की। आजकल तो मुस्कुरा के जवाब देती ही हैं, देती रहती हैं, कोई फ़र्क भी नहीं पड़ता, लेकिन वो ज़माना और था। उसने कहा अगर मैं मुस्कुरा के जवाब दूंगी तो वो सोचेगा कि इसने मेरी बात एक्सेप्ट कर ली है। क्योंकि बड़े फॉर्म इनफॉर्मल से पारिवारिक वातावरण में बातचीत हो रही थी। मेरे वो परिचित बहुत अच्छे फैमिली फ्रेंड थे, जिनकी कि वो, हाँ, वो साली ही थी उनकी, तो हंसी मजाक भी चल रहा था। लेकिन मैंने देखा कि वो बहुत ही संयत और बहुत ही वेल बैलेंस्ड लड़की थी। अपने सौंदर्य को इस तरह से संभाल के रखना हर किसी के बस की बात नहीं। जहाँ पर लोग लट्टू हुए जाते हों, ऑर्गेनाइजेशन में भी होता है। एक आईपीएस लेडी हैं, केरला की हैं, उनको पत्रकारों ने, टीवी चैनल्स ने इतना पब्लिसाइज किया है, वो बेहद खूबसूरत है, नो डाउट, इसमें कोई शक नहीं है that she is very very beautiful. लेकिन आईपीएस हैं तो उन्होंने अपने आप को इस तरह मेंटेन करके रखा है, किसी को भाव नहीं देती। तो ऑफिस में आप लोगों को ये ध्यान रखना है कि पब्लिक आके आपको तरह तरह से इन्फ्लुएंस करने की कोशिश करेगी। आप लेडी हैं या जेंट्स हैं, आपको इन्फ्लुएंस करने की कोशिश करेगी, आपको इन्फ्लुएंस नहीं होना है, फॉर्मल बने रहना है, है ना। और घर में अनावश्यक फॉर्मल नहीं होना है, इनफॉर्मल बने रहना है। Thank you.